Now we will discuss a suggested list of materials for the ECCE classroom. यानी ये जो हमने कॉर्नर्स बनाए थे, उन कॉर्नर्स में हम क्या क्या चीज़ें रख सकते हैं। वैसे तो ये बहुत लंबी चौड़ी फहरिस्त है, बहुत सी चीज़ें रखी जा सकती हैं जो लो कॉस्ट भी हों और बहुत ज़्यादा उनकी कीमत भी ना हो, लेकिन बच्चे उनसे मदद ले सकें। फिर भी कुछ ज़रूरी चीज़ें जो आप रख सकते हैं उनमें क्या है, पेंट पाउडर है, पेंट है, सोप शेविंग्स है, पेंसिल शेविंग्स हैं, और इसके अलावा जैसे हमने कहा क्रिएटिव आर्ट के लिए आप उनके लिए पेपर मैश भी रख सकते हैं, डो रख सकते हैं, पेंसिल्स, क्रेऑन्स, पेपर्स, और जैसे हमने अर्ज़ किया कि रूलर वगैरह होने चाहिए, शार्पनर्स होने चाहिए। रंगों को जितने भी तरह के हम जैसे वाटर कलर हैं वो भी बच्चे शौक़ से इस्तेमाल करते हैं, पानी डालते हैं फिर उसको बड़े बड़े ब्लॉट्स लगाना उनको पसंद है, तो वाटर कलर भी रखें। और इसके अलावा जो भी क्रिएटिव आर्ट, फिर ऐसा भी है ना जैसे हमने पहले भी अर्ज़ किया था कि क्रिएटिव आर्ट सिर्फ चीज़ें बनाना ही नहीं है, बल्कि ख़ुद को कुछ पोज करके कोई लतीफ़े को, कोई कहानी को ड्रामाटाइज करना भी आर्ट ही का हिस्सा है। तो उसके लिए कुछ कॉस्ट्यूम्स भी रखे जा सकते हैं, कुछ डॉल्स भी वहाँ रखी जा सकती हैं। मतलब अगर बच्चे डॉल्स की मदद से कैरेक्टर्स को खेलना चाहें तो भी ठीक है, और अगर वो खुद कॉस्ट्यूम पहन के खुद से कुछ डायलॉग बोलना चाहें तो फिर भी ठीक है। तो आप उस क्रिएटिव आर्ट वाले गोशे में जाके बच्चों को कुछ भी छोटा सा करने को कह सकते हैं। फिर म्यूज़िक और मूवमेंट जो हमारा यानी जो इसी कॉर्नर में जो क्रिएटिव आर्ट कॉर्नर है उसमें म्यूज़िक के लिए भी छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो रखे जा सकते हैं, ताकि बच्चे उनको बजा के उनकी साउंड्स पैदा करके उनको सुनते हैं तो खुश होते हैं और वो मुख्तलिफ़ तरह की सरगर्मियाँ जो हैं वो उसके साथ कर सकें। फिर जो रीडिंग राइटिंग के हमारे कॉर्नर्स हैं उसके अंदर उनको अच्छी सी बुक्स अवेलेबल होनी चाहिए। अच्छा, ये बुक्स भी छोटे बच्चों के लिए उनके लेवल के मुताबिक बनाई जाती है। जैसे जो बहुत छोटे बच्चे हैं उनकी जो पिक्चर स्टोरीज़ होती हैं उसको हम पिक्चर स्टोरी कहते हैं। तस्वीरी कहानी है, लेकिन एक या दो लफ्ज़ सिर्फ गाइडलाइंस के लिए उसके नीचे मौजूद होते हैं। पूरे सफ़े पे तस्वीर और नीचे कोई एक जुमला लिखा हुआ। जैसे जैसे बच्चे थोड़े बड़े होते जाते हैं फिर ज़्यादा उनकी इमेजिनेशन जो है वो और डेवलप करती है, तो हम फिर वो जो लाइनें हैं उनको बढ़ा देते हैं और स्टोरी थोड़ी सी और बेहतर हो चले चली जाती है और तस्वीर थोड़ी सी छोटी हो जाती है। और इसी तरह जैसे हमारा और लेवल बढ़ेगा तो हम थोड़ी सी पेचीदा कहानियाँ, पेचीदा से मतलब है थोड़ी कहानी जिसमें और किरदार आ जाएं, जिसमें और सरगर्मियाँ आ जाएं और सिचुएशंस आ जाएं, वो डाल देते हैं।
और फिर हमने ये देखना है कि यहाँ पे किताबें किस तरह, किस लेवल की किताबें हों, उनको कैसे अरेंज किया जाए, बच्चे आसानी से उठा सकें, आसानी से वापस रख सकें। और फिर इसके अलावा लिखने का जितना भी सामान है वो मौजूद होना चाहिए। तरह तरह की पेंसिल्स हों, रबर हो, शार्पनर हो, इरेज़र्स वगैरह, शार्पनर्स हों, और फिर पेजेस जैसे ड्राइंग पेजेस होते हैं जिसके ऊपर बच्चे अच्छा सा ड्रॉ कर सकें, वो मौजूद होने चाहिए। और जैसे दूसरा हमने कहा था कि मैथ वगैरह के जो कॉर्नर्स हैं वहाँ भी आप मुख्तलिफ़ तरह के जो ब्लॉक्स हैं, मिस्ट्री बैग्स है, शेप्स हैं, उनसे बने हुए छोटे छोटे टॉयज़ हैं, वो आप तरह तरह की चीज़ें जो हैं वहाँ पर रख सकते हैं।